दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में OTG जो है वो नहीं काम कर रहा है, आप इसमें लगा भी रहे हैं बट तब भी नहीं चल रहा है आपका OTG, तो आप इसको कैसे फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो देखिए, बहुत सारे फ़ोन्स में जो है, जैसे वीवो वगैरह के फ़ोन्स में आपको एक सेटिंग करना होता है सेटिंग्स में जाकर के, ठीक है। केवल अगर आप OTG लगा देंगे तब OTG नहीं चलेगी, आपको सेटिंग भी इनेबल करना पड़ता है। वो सेटिंग क्या है आप देख लीजिए, कहीं ऐसा तो नहीं आप वो सेटिंग ऑन ही ना कर रहे हो, केवल OTG ही लगा रहे हो। तो वो सेटिंग करने के लिए आपको जाना है फ़ोन की सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ब्लूटूथ एंड डिवाइसेस का, आप इस पे क्लिक करिए। यहाँ पे आपको एक OTG का ऑप्शन दिया जाता है, आप इसको ऑन कर दीजिएगा और यहाँ पे OTG जब लगाएंगे तो आपके में चलेगा। हो सकता है आप ये सेटिंग ही ना ऑन कर रहे हो तभी ना चल रहा हो, तो आप ये देख लीजिए। अगर सेटिंग ऑन करने के बाद भी आपका OTG जो है इसमें नहीं चल रहा है तो इसका मतलब आपके में हार्डवेयर प्रॉब्लम होगी कोई। तो आपको करना क्या है, चेक क्या करना है, आप इसमें जैसे कि यहाँ पे टाइप सी जो है पोर्ट है यहाँ पे, तो आपको अपना चार्जर लगा करके देखना है। ऐसा अगर आपके में चार्जर चल रहा है तो मतलब आपका फोन का जो टाइप सी पोर्ट है ये सही है। लेकिन अगर आपका चार्जर सही है, वो दूसरे फोन्स को चार्ज कर रहा है बट आपके फोन में नहीं चार्ज कर रहा है जब आप इसमें प्लग करते हैं टाइप सी पोर्ट में, तो इसका मतलब आपका जो है हार्डवेयर प्रॉब्लम है, आपका हो सकता है टाइप सी पोर्ट ही खराब हो गया हो, तो वो आप सर्विस सेंटर में दिखा करके सही करा सकते हैं, उसको बदलवा सकते हैं। लेकिन अगर आपके में चार्जिंग चल रहा है और OTG नहीं चल रही है तो इसका मतलब साफ है, ऑब्वियस सा मतलब है कि आपका OTG जो है वो खराब हो गया होगा। तो आपको करना क्या है, आप सिंपली एक नया OTG लीजिए और वो आपके में जरूर चलेगा, क्योंकि आपके में हार्डवेयर प्रॉब्लम फोन में तो कोई है नहीं, आपका OTG ही खराब हो गया होगा। तो आपको नया OTG लगाना है, वो आपके में काम करेगा। और ये सेटिंग का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके फोन में है तो आपको वो सेटिंग जो है जरूर कर लेनी है जाके यहाँ पे ब्लूटूथ एंड डिवाइसेज में जाके, ओके, ये ऑन कर लेना है। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।